Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, ये GS-2 lecture series का 41 नंबर लेक्चर है। आज हम लोग roles of civil services in democracy के बारे में पढ़ने वाले हैं। फ्रेंड्स, आशा है कि इससे पहले जो भी वीडियोस आए हैं उसको आप सब लोगों ने देख लिया है और उसके नोट्स भी बना लिए हैं। अगर आपने ऐसा नहीं किया है तो जाइए, GS-2 का प्लेलिस्ट बना हुआ है ऑलरेडी, उसको खोल के देखिए और जो भी नोट्स नहीं बनाए हैं बना लीजिए, ठीक है। और अगर 1% भी आपको इससे फ़ायदा हो रहा है, लग रहा है कि कोर्स कुछ अच्छी तरीके से बढ़ रहा है, कुछ ज्ञान हो रहा है, तो उसको शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और अपने दोस्तों को भी बोल दीजिएगा कि इसको सब्सक्राइब कर लें। और साथ में ही जब भी क्वेश्चन पूछना हो तो कमेंट बॉक्स में लिखना बिल्कुल मत भूलिएगा, लाइक तो आप कर ही देंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। फ्रेंड्स, सबसे पहले देखते हैं कि civil services है क्या। देखिए, civil services जो है, कह सकते हैं कि it is backbone of the administration, है ना। एक बहुत अच्छा कोट जो है कहा गया था किसी के द्वारा, अब किसके द्वारा कहा गया था ये तो मैं नहीं बताऊंगा, लेकिन कोट है, civil services is steel frame of India. ये उस व्यक्ति ने कहा जो, जो खुद ही लौह पुरुष हैं, आयरन मैन ऑफ इंडिया है, ठीक है। अब उनका नाम जो है आप लिख दीजिए कहाँ पे, कमेंट बॉक्स में। तो civil services क्या है उनके नज़रों में, स्टील फ्रेम है इंडिया का, ठीक है। चलिए, इसमें जो है कहते हैं कि इन democracy, democracy में क्या है, the civil services play an extremely important role in the administration, policy formulation and implementation and in taking the country forward towards progress and development. मतलब ये हुआ कि civil services जो है, जो है democracy में क्या करता है, बहुत ही अच्छा एक रोल प्ले करता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है एडमिनिस्ट्रेशन में, पॉलिसी को इम्प्लीमेंट करवाने में, पॉलिसी को फॉर्मुलेशन, फॉर्म, पॉलिसी बनाने में, फॉर्मुलेशन में उसके, इसके साथ साथ कंट्री को आगे ले जाने में, डेवलपमेंट और प्रोग्रेस के रास्ते पे ले जाने में ये बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल निभाता है, ठीक है। अभी क्या है, देयर आर थ्री डिफरेंट, मतलब three pillars of modern democracy है, ठीक है। कौन कौन से हैं, लेजिस्लेटिव है, एग्जीक्यूटिव है और जुडिशरी है, ठीक है। इसमें से जो एग्जीक्यूटिव है उसके बारे में हमें देखना है। देखिए, एग्जीक्यूटिव का मतलब क्या, क्या हो गया यहाँ पे, पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव, मतलब जो मिनिस्टर्स हैं वो, ठीक है। लेकिन ये क्या होते हैं, दे आर नॉट परमानेंट. ये जो मिनिस्टर्स हैं they are not permanent, but there is another line of executives to in India. एक अलग से एग्जीक्यूटिव भी है इंडिया में, अलग लाइन ऑफ एग्जीक्यूटिव भी है इंडिया में एग्जिस्ट करती है, that is administrative executive, that is a permanent one. ये परमानेंट होती है, इसको एडमिनिस्ट्रेटिव एग्जीक्यूटिव कहते हैं, और वही जो है वो क्या कहलाती है, सिविल सर्वेंट्स कहलाती है। They are called civil servants, ठीक है। <clears throat> देखिए, सिविल सर्वेंट्स जो है they are accountable to political executives. Political executive जो भी आ, उनको आ, करवाना है उनसे, इन द सेंस कि जो जो शेड्यूल है, जो पॉलिसी का जो रूल है, वही सिविल सर्वेंट करेंगे। पॉलिसी जिस हिसाब से होगा उस हिसाब से ही जो है वो सिविल सर्वेंट को करने के लिए बोल सकते हैं, कुछ भी करने के लिए नहीं बोल सकते हैं, ठीक है। ये भी एक तरीके से ये, हालाँकि एक्सेप्शन हर जगह है, ठीक है, लेकिन सिविल सर्वेंट्स जो है they are accountable to the political executives, इतना आप ध्यान में रखिएगा। चलिए चलिए इसके बाद में कहते हैं कि सिविल सर्विस जो है that is part of our constitution under article 310, 311 and 312, ठीक है, इसको ध्यान में रखिएगा। 310, 311 और 312 के अंदर में जो है सिविल सर्विसेज जो है पार्ट है किसका, भारतीय संविधान का, ठीक है। 310 जो है, 310 जो है उसमें civil servants hold the position by pleasure of क्या कहते हैं प्रेसिडेंट और गवर्नर, ठीक है। गवर्नर क्यों लिखा, क्योंकि आप स्टेट पीसीएस वगैरह देते हैं ना उसमें, ठीक है, और UPSC के थ्रू जो होगा वो प्रेसिडेंट के प्लेजर से जो है वो होल्ड करता है पोजीशन को, ठीक है। तीन सौ तीन सौ दस में था। 311 में क्या होता है, no any civil servant can removed और डिसमिस्ड बाय अथॉरिटी और सबॉर्डिनेट हु अपॉइंटेड इट. ऐसे कोई भी सिविल सर्वेंट को रिमूव या डिसमिस नहीं किया जा सकता है, ठीक है, लेकिन किस, मतलब अथॉरिटी जो होगी, जो सबॉर्डिनेट होगा, जिन्होंने इनको अपॉइंट किया है वही इसको हटा भी सकती है, यानी कि जो क्या है, किसका राइट है, प्रेसिडेंट या गवर्नर का राइट होता है, बाकी कोई भी इसको जो है वो रिमूव या डिसमिस नहीं कर सकती। ये बहुत ही एक्सट्रीम पावर दे दिया है, ठीक है, एक्सट्रीम पावर है सिविल सर्विसेज को 311 में। आर्टिकल 312 जो है वो कहता है राज्यसभा जो है, इसको ठीक से लिख लीजिए, राज्य, ठीक है, सभा, ठीक से लिख देता हूँ, एक मिनट होल्ड कीजिए। देखिए जो राज्यसभा है, राज्यसभा, हाँ, तो Rajya Sabha has the power to create all India services. अब इस चीज को याद रखिएगा, 312 जो है इसमें राज्यसभा को पावर दिया गया है ऑल इंडिया सर्विसेज को क्रिएट करने का, ठीक है। चलिए अगला जो है वो कहते हैं कि India inherited Weberian model of bureaucracy from the British. देखिए अब यहाँ पे ब्रिटेन से जो है ब्यूरोक्रेसी का वेबेरियन मॉडल है, ठीक है, उसको इंडिया ने इनहेरिटेड किया था। तो वेबेरियन मॉडल का मतलब ये हुआ कि वेबर नाम के एक थिंकर हुए हैं, जिनका सोशियोलॉजी ऑप्शनल होगा वो समझते होंगे, वो जानते होंगे। तो वेबर साहब ने <coughs> ब्यूरोक्रेसी का कॉन्सेप्ट दिया है, ठीक है। <coughs> इसमें जो वेबेरियन ब्यूरोक्रेसी है उसमें वो कहते हैं कुछ गुण के बारे में बात करते हैं ब्यूरोक्रेसी के। पहला उन्होंने कहा कि रूल बाउंड होना चाहिए, है ना, उनका कुछ नियम और रूल रेगुलेशन होना चाहिए। इम्पर्सनल होना चाहिए, मतलब न्यूट्रल होकर काम करें, किसी को मतलब पर्सनली फायदे के लिए कोई काम ना करें। फिर in the form of expert होना चाहिए, मतलब एक्सपर्ट के रूप में काम कर सकें। आउटसाइड पॉलिटिक्स, पॉलिटिक्स से इनका कोई रिलेशन नहीं, पॉलिटिक्स, पॉलिटिक्स के बाहर हो, on based on the discipline, और डिसिप्लिन को बहुत ही ज़्यादा फॉलो करने वाले होने चाहिए। ये था वेबेरियन ब्यूरोक्रेसी का कुछ गुण, उन्होंने ऐसा गुण बताया था ब्यूरोक्रेट्स का, ठीक है। बट स्लोली स्लोली क्या हुआ, ये जो कॉन्सेप्ट ऑफ वेबेरियन ब्यूरोक्रेसी था वो चेंज हुआ, and now we have new concept in form of new public administration, new public administration NPA। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, ये एनपीए नॉन परफॉर्मिंग एसेट से कंफ्यूज मत होइएगा, ये एनपीए अलग है, वो एनपीए इकोनॉमिक्स वाला अलग है, ठीक है। यहाँ पे इस एनपीए का मतलब है न्यू पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक है। चलिए, न्यू पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन जो है एक अलग फॉर्म आया। इसमें क्या करते हैं, इसमें देखिए, इसमें कहते हैं कि not value neutral, value neutral नहीं होगा, ठीक है, ये फ्लेक्सिबल होगा और ये रिस्पेक्ट करेगा क्रिएटिविटी को, ठीक है। ये न्यू पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन जो है, यहाँ पे वैल्यू से मतलब ये होगा कि मूल्य जो होता है वो न्यूट्रल नहीं होगा, इसका अपना कुछ मूल्य हो सकता है, किसी चीज को सही मान सकता है, ठीक है। बात समझ रहे हैं इस चीज को, कुछ मूल्य जो है वो नीतिगत जरूरी नहीं नीतिगत ही होगा, अगर वो किसी के पक्ष में है, किसी आ, क्या कहते हैं, किसी इन द सेंस की आ, न्याय के पक्ष में है, तो वो वैल्यू जो है वो हम आ, इसमें ब्यूरोक्रेसी में मानेंगे, उसको फॉलो करेंगे। तो हमेशा वैल्यू न्यूट्रल होगा ऐसी बात नहीं है। दूसरी चीज, ये हमेशा फ्लेक्सिबल होगा, और तीसरी बात ये क्रिएटिविटी को रिस्पेक्ट करेगा, ठीक है। चलिए, तो ये इस चीज को समझ में आ गया होगा आपको। न्यू पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन जो है कहाँ से चेंज हुआ है, वेबेरियन फिलोसफी से चेंज होकर के क्या बच गया है, अब ये क्या बन गया है, ये न्यू पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे। <clears throat> फिर है व्हाट दे शुड फॉलो, उनको क्या फॉलो करना चाहिए। देखिए कहते हैं कि values given in form of complete sorry competency framework of by government of India. देखिए कुछ ऐसे वैल्यूज हैं जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा कॉम्पिटेंसी फ्रेमवर्क में दिया गया है, ठीक है, कॉम्पिटेंसी फ्रेमवर्क के रूप में जो है उनको दिया गया है, ठीक है, वैल्यूज है दिया गया है। तो ऐसे civil services जो है इंडिया के, they should follow four broad value, चार ब्रॉड वैल्यूज की बात हम करते हैं। पहला हम कहते हैं इथोस, दूसरा कहते हैं एथिक्स, तीसरा कहते हैं इफिशियंसी और चौथा कहते हैं इक्विटी। आइए देखते हैं। देखिए इथोस जो है इसके में क्या होता है, उनका अल्टीमेट एम क्या होगा, उनका अल्टीमेट एम होगा पब्लिक गुड, लोगों की भलाई, सिटीजन सेंट्रिक, सिटीजन से रिलेटेड उसके ऊपर फोकस होना चाहिए, work in the interest of the nation, और नेशन के इंटरेस्ट में जो है वो काम करे, ये इनका इथोस होना चाहिए, ठीक है। इथिक्स क्या होना चाहिए, नीति। देखिए इथिक्स में कहते हैं कि इनको कुछ वैल्यू को फॉलो करना है। कौन सी कौन सी वैल्यू, इंटीग्रिटी, ऑनेस्टी, ओपननेस और फेयरनेस, ठीक है। इंटीग्रिटी को फॉलो, सत्यनिष्ठा को फॉलो करें, ईमानदारी को फॉलो करें, ओपेक नहीं रहें, वो पारदर्शिता को फॉलो करें और न्यायोचित होना चाहिए, फेयर होना चाहिए, ठीक है। तो इन सब चीज़ों को फॉलो करने के लिए कहते हैं, इन वैल्यूज को फॉलो करने के लिए कहते हैं, ये इथिक्स में आता है, इनके इथिक्स का जो ब्रॉड वैल्यू उसमें। इफिशियंसी जो है, कैसे इंश्योर करेंगे ये इफिशियंसी को, तो इसके लिए नॉट वेस्ट रिसोर्स, रिसोर्स को वेस्ट ना करें, ऑपरेशनल एक्सेलेंस को प्रमोट करें, मतलब अगर कोई चीज़ को वो एग्जीक्यूट कर रहे हैं तो वहाँ पे अपना कॉमन सेंस भी यूज करें ताकि कम से कम रिसोर्स यूज हो और उनका एक्सेलेंस भी वहाँ पे दिख सके, ठीक है। तो ऑपरेशन में थोड़ा सा स्मार्ट वर्क करना जरूरी है। तीसरा कहते हैं कि मैनेज ह्यूमन कैपिटल, और ह्यूमन कैपिटल को भी मैनेज करना जरूरी है, ठीक है। समझ में आ गया आपको, ओके। उसके बाद में है इक्विटी। इक्विटी में क्या होता है, इसमें जो है इक्विटी को कैसे प्रमोट करेंगे, सबसे पहले आएगा इम्पैथी, इम्पैथी, जस्टिस और कंपैशन। ये तीन चीजों से, इम्पैथी से, जस्टिस से और कंपैशन से। कंपैशन का मतलब समझते हैं ना, करुणा, मतलब एक करुणा का भाव होता है, है ना, मतलब जिसमें हम क्या करते हैं, थोड़ा सी दया आती है, थोड़ा सा दुख भी होता है, समझ रहे हैं इस चीज को। तो इस करुणा से मतलब ये हो गया कंपैशन। जस्टिस तो आप समझते ही हैं क्या होता है ये, न्याय, ठीक है, न्याय। और इम्पैथी जो है, इम्पैथी का अगर मैं सही वर्ड का मीनिंग कहूँ इम्पैथी, तो इम्पैथी का मीनिंग होता है सहानुभूति, ठीक है, हमदर्दी, संवेदना, ठीक है। तो इम्पैथी, जस्टिस और कंपैशन के थ्रू जो है इसको प्रमोट किया जाना चाहिए इक्विटी को। समझ गए इस चीज को? चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे जो है वो है कि role of civil services in democracy. अब यहाँ से हम देखते हैं कि कौन-कौन सा रोल, अभी तो मैं उसको बेसिक आपको बता रहा था, अभी मैं आपको बता रहा हूँ कि जो civil services का रोल है democracy में वो क्या है। पहला रोल है इसका policy implementation at ground level, एकदम समाज के नीचे तबके तक जो है पॉलिसी को इंप्लीमेंट करना, जो भी पॉलिसी बनाई जाती है उसको इंप्लीमेंट करना उनका पहला काम है। दूसरा है delivery of public service, public कोई भी सर्विस है उसको डिलीवर करना, ठीक है। जैसे मान लीजिए आप एक ओबीसी का आपका ये बनवाना है, क्या कहते हैं उसको, सर्टिफिकेट बनवाना है, ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट बनवाना है, किसी को अ, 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 क्या कहते हैं, कोई, अ, कोई कागजात बनवाना है, तो ये सब सर्विस कहाँ से आ रहा है आपको, डिलीवरी कौन कर रहा है, ये पब्लिक सर्वेंट ही तो कर रहा है, समझ रहे, सिविल सर्वेंट ही तो कर रहा है। तो यही पब्लिक सर्विस जो है उसको डिलीवर कर रहे हैं, चाहे कोई भी पॉलिसी बने, चाहे कोई भी। अब जैसे मान लीजिए एक तो क्या कहते हैं उसको, आयुष्मान भारत योजना है, ठीक है। अब आयुष्मान भारत योजना जो है वो हेल्थ से रिलेटेड है। अब हेल्थ में सही हो रहा है कहाँ पे, क्या गलत हो रहा है, तो ये पब्लिक सर्विस दिया जाए। ये आप देख लीजिए कि एक स्कीम आता है जिसके थ्रू पीडीएस स्कीम है, उसकी सही से सर्विस हो रही है कि नहीं हो रही है, तो इस सब का जाँच पड़ताल भी करने का काम है, ठीक है। और आगे देखते हैं, support the guide and legislative member at centre and state level. देखिए इसमें कहते हैं कि लेजिस्लेटिव मेंबर जो हैं स्टेट के और सेंटर के, उनको सपोर्ट करना, उनको गाइड करना भी इनका एक काम है। चौथा कहते हैं कि ये गवर्नमेंट और पीपल के बीच में ब्रिज बिटवीन ब्रिज बन के काम करता है, मतलब दोनों के बीच में गैप फिल करने का काम करता है। जो गवर्नमेंट का न्यूज जो है और जो इन्फॉर्मेशन है वो पीपल तक पहुंचाता है, और पीपल को कैसा बिहेव हो रहा है, पीपल कैसा फील कर रहा है, पीपल का क्या फीडबैक है, वो उसको गवर्नमेंट तक पहुंचाने का काम है। तो ये पीपल और और गवर्नमेंट के बीच में जो है वो ब्रिज का काम करता है, ठीक है। अगला जो इसका रोल है वो है provide continuity to administration. Administration को कंटिन्यूअस रखने का काम, मतलब ये हुआ कि पांच साल के बाद सरकार बनी, पांच साल के बाद सत्ता हट गई तो थोड़े दिन के लिए वैकेंट हो गया, ठीक है, तो कोई सरकार नहीं है, कोई एडमिनिस्ट्रेशन नहीं है उस टाइम पे, ऐसा नहीं है, एडमिनिस्ट्रेशन होता है, ठीक है। जरूरी नहीं है कि लोकसभा में या विधानसभा में सरकार रहेगी तभी एडमिनिस्ट्रेशन एडमिनिस्ट्रेशन चलेगा, ठीक है। एडमिनिस्ट्रेशन चलाने का काम जो है ये सिविल सर्वेंट करते हैं और ये परमानेंट होते हैं, इसीलिए कंटिन्यूटी जो है हमेशा बनी रहती है, कोई गैप नहीं आता है और सुचारू रूप से देश जो है हमारा चलता रहता है, ठीक है। तो ये provide continuity to the administration, समझ में आ गया। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला ये है कि एक्ट एज रेगुलेटरी अथॉरिटी। देखिए किसी भी चीज का जो रेगुलेशन है, अथॉरिटी जो है ये ये अथॉरिटी है जो रेगुलेशन का काम करती है, ठीक है। कई तरीके का रेगुलेशन होता है, मतलब <clears throat> नियम जो और जो रूल रेगुलेशन बनाए जाते हैं उसको रेगुलेट करने का, उसको सही समय से चलाने का। जैसे मान लीजिए कि कहीं पे डिजास्टर हो गया तो डिजास्टर मैनेजमेंट के टाइम में मान लीजिए दवाई बांटनी है, अन्न बांटना है, तो उसका रेगुलेशन कैसे होगा, ये सब काम भी जो है इनको करने के लिए दिया जाता है। देखिए ध्यान रखिएगा, जब भी रोल की बात करते हैं तो सिर्फ ias दिमाग में मत रखिएगा, ठीक है, बहुत सारे और सर्विस हैं, ias हो गया, ifs हो गया, ips हो गया, irs हो गया, फिर आप क्या कहते हैं और भी है, रेलवे सर्विस हो गया, बहुत रेवेन्यू सर्विस हो गया, डेनिप्स हो गया, डेनिक्स हो गया, सब याद रखिएगा, ठीक है। इसकी तो स्टेट लेवल पे भी थोड़ा जाइए, ठीक है, थोड़ा स्टेट लेवल पे भी जाइए, बीडीओ हो गया, सीओ क्या कहते हैं, डीएसपी हो गया, क्या कहते हैं, और एसडीएम हो गया, सबका क्या काम है उसको सोचिए, तब आप लिख पाइएगा आसानी से, समझ गए इस चीज़ को। चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर आता है कि कैलेमिटीज हो गया, क्राइसिस हो गया, डिजास्टर मैनेजमेंट हो गया, अभी मैंने कहा उसका भी जो है वो काम करता है ये, उसको वहां पे भी रेगुलेशन वगैरह होने का काम करता है। फिर grievance redressal and administrative adjudication, कोई भी तरीके का शिकायत है, चाहे एडमिनिस्ट्रेटिव जो है मध्यस्थता करनी है एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड, वो भी काम ये करते हैं, ठीक है। जैसे आप देखिएगा कि कई जगह पे मैंने पाया था, एक न्यूज़ में मैंने देखा था कि ईव टीजिंग का जो है वो केस हो रहा था महाराष्ट्र में किसी जगह पे, स्पेशली शायद मुंबई में, ठीक है। तो वहाँ का जो जो वहाँ का सिविल सर्वेंट था उसने इस चीज़ को, उस शिकायत को, इस ग्रीवेंस का रिड्रेसल किया।
ठीक है, ईव टीजिंग का जो हो रहा था वहाँ पे, उसको उन्होंने शिकायत का निवारण किया। तो मतलब एक तरीके से मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि कोई भी ग्रीवेंस हो उस, उस उनके एरिया में तो उसका वो रिड्रेसल करते हैं, उसका वो निवारण करते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है कि बेसिस ऑफ गवर्नमेंट, गवर्नमेंट का बेसिस है, गवर्नमेंट का आधार है ये। क्यों? क्योंकि कंटिन्यूअस और परमानेंट जो है एडमिनिस्ट्रेशन है, ठीक है। गवर्नमेंट को ये बताती है कि हमारा देश जो है सही से चल रहा है कि नहीं चल रहा है। सही मायने में अगर देखिए तो देश को चलाने का काम जो है वो सिविल सर्वेंट ही कर रहे हैं, ठीक है। पाँच साल पे तो दिखने वाला चेहरा आता है, फिर चेंज हो जाता है। दस साल, पंद्रह साल, बीस साल, ठीक है, उससे ज़्यादा कितना देर रहेंगे? ऐसा तो कोई नहीं है कि जो आज़ादी से शुरू हुआ था आज तक काम कर रहा है। ऐसा कोई नेता नहीं है जो तब से अब तक जो किसी पर्टिकुलर पोस्ट पे रह गया, नहीं, है ना। तो आप समझिए इस चीज़ को। तो जो जो ब्यूरोक्रेसी है, जो हमारा सिविल सर्वेंट्स है, सिविल सर्वेंट जो सर्विस है, सिविल सर्विसेज जो है वही गवर्नमेंट का है बेस है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है कि role in socio economic development. Socio economic, socio economic समाज के सामाजिक और आर्थिक डेवलपमेंट में जो है वो बहुत बड़ा भागीदार है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, आगे कैसे है भागीदार। देखिए जैसे एस एच जी के बारे में मैंने आपको बताया था, सेल्फ हेल्प ग्रुप के बारे में, एनजीओ के बारे में बताया था। तो इन सब चीज़ को जो है ना प्रमोट करने का काम ये लोग करते हैं, ठीक है। अगर कोई, अगर इनको सहायता चाहिए तो ये कौन सहायता देगा? सिविल सर्वेंट सहायता देते हैं, ठीक है। तो इससे क्या होता है, सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट होता है। मैं तो एक पहलू बताया और आप सोच सकते हैं, इसके अलावा और भी बहुत सारे पहलू हैं जो socio economic development of society से रिलेटेड है, उसको आप सोच सकते हैं और सोचिए और उसको, उसको मुझे भी बताइए कमेंट बॉक्स में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए developing sense of nationhood, nationhood का सेंस जो है भारतीयता है ना, नेशनहुड का जो सेंस है इसको ये डेवलप करने का काम करते हैं। सपोज कि जब कैसे करते हैं नेशनहुड को डेवलप करने का काम, देखिए मैं बताता हूँ। अभी देखिए जैसे मैं एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ, पंद्रह अगस्त छब्बीस जनवरी अगर होता है तो आप देखिएगा कि आपके छोटे से ब्लॉक में, तालुका में, तहसील में जो है वहाँ का जो ऑफिसर होगा बड़ा, वो झंडा फहराएगा, नेशनहुड, ठीक है। चाहे कोई भी देश से रिलेटेड वाला काम होगा तो तिरंगा झंडा लेकर के वहाँ पे जाएंगे, उसको रिप्रेजेंट मतलब करेंगे, उस, उस वो सेलिब्रेट करेंगे। तो एक तरीके से हम लोग जो बच्चे जो देखते हैं उसको, उसमें भी देशभक्ति की भावना जगती है। तो एक तरीके से ये एक एग्जाम्पल है, और भी बहुत सारे इसके वे हो सकते हैं, ठीक है, नेशनहुड के सेंस को डेवलप करने का, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अगला ये है कि इशू एंड चैलेंजेस, कौन से कौन से ऐसे इशूज हैं, कौन से कौन से ऐसे चैलेंजेस हैं, उसके बारे में जरा हम देखते हैं। देखिए दे आर रूल बाउंड, सबसे बड़ी दिक्कत है इनका, ये रूल बाउंड है, दे नॉट रूल फोकस्ड, ये रूल फोकस्ड नहीं होते हैं, ये रूल से घिरे हुए होते हैं, इनको इतना रूल फॉलो करना पड़ता है, इसीलिए they not they focus on the means not the ends. मतलब ये हुआ कि वो देखते हैं कि जो वो जो काम वो कर रहे हैं उसका रिजल्ट क्या होगा, उससे उनको ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। उनको फर्क पड़ता है कि वो जो काम किया जा रहा है वो सही तरीके से किया जा रहा है कि नहीं। इलीगल मीन्स नहीं उसमें यूज होना चाहिए, इलीगल तरीका नहीं यूज होना चाहिए, तरीका सही होना चाहिए, भले उसका रिजल्ट सही आए या ना आए। तो ये एक इशू है ये, ठीक है। दूसरा ये आता है कि स्टेटस कोइस्ट होते हैं, थोड़ा सा स्टेटस को के बारे में सोचते हैं, अपना स्टेटस जो है उनका बना है एकदम थोड़ा सा लाल फीता शाही है ना, साहेब हैं, लाट साहब बोलते हैं ना, कलेक्टर साहब है ना, बाबू, समझ रहे हैं इस चीज को। तो ये सब जो वर्ड आ गया, क्यों आ गया? क्योंकि स्टेटस की वजह से आ गया, ठीक है।
अब देखिए यहाँ पे कि इस तरीके से जो ये जो स्टेटस का जो शब्द उनसे जुड़ गया है, इसलिए वो चेंज नहीं करते हैं। कोई चीज़ को, अच्छी चीज़ भी अगर उनको बोला जाता है जनरली तो उसको चेंज नहीं करते हैं, रेजिस्टेंस है उनका, मतलब चेंज करने में वो थोड़ा सा हिचकिचाते हैं, ठीक है, रिलेक्टेंट थोड़ा दिखते हैं, दिखाते हैं, ठीक है, खुद को। और क्या है अगला जो वैल्यू डिग्रेडेशन कहते हैं, अगला जो है वो क्या है, वैल्यू डिग्रेडेशन। उनका जो वैल्यू भी पहले से जो है वो डिग्रेड हो गया है। ऐसा पाया गया है कि करप्शन में लिप्त पाए जाते हैं और पॉलिटिक्स, पॉलिटिकल पीपल के साथ उनका नेक्सस भी देखा गया है। अभी हाल फिलहाल में मैं आपको बताता हूँ, बिहार के एक बड़े ऑफिसर थे, क्या बोलूँ मैं, नाम नहीं लूंगा, ठीक है, बड़े ऑफिसर थे, पुलिस सर्विस में थे, वो नीतीश कुमार की पार्टी से चुनाव, मतलब रिटायर किए कि नीतीश कुमार की पार्टी से उनको टिकट मिलने वाला था, नहीं मिला तो कुछ और करने लग गए। मैं ये कह रहा हूँ कि नेक्सस हो गया है, मैं एक व्यक्ति की बात नहीं कर रहा, ऐसे हजारों लोग हैं, ठीक है। तो करप्शन और नेक्सस विद पॉलिटिकल पीपल जो है वो देखने को मिलता है। तो वैल्यू का क्या हो गया है, डिग्रेडेशन हो गया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर कहते हैं कि politicisation of bureaucracy. Politicisation of bureaucracy का मतलब ये होता है कि ब्यूरोक्रेसी को पॉलिटिसाइज कर दिया गया है। क्यों? क्योंकि जो ट्रांसफर का जो और पोस्टिंग का जो पावर होता है वो पॉलिटिशियन के हाथ में होता है। तो देखा मूवी, हिंदी मूवी तो कितने बार दिखाते हैं ना कि जो पुलिस वगैरह जो दिखाते हैं, पुलिस हो गया, अफसर हो गया, वो लोग जाकर के जो नेताओं के आगे पीछे घूमते हैं, है ना। तो ये क्यों दिखा रहे हैं? क्योंकि होता है समाज में, है ना। व्हाट इज, कहते हैं ना, there is something in reel, it must be in real, है ना। तो इस चीज को समझिए, तो कुछ अगर रील में है तो रियल में हो रहा होगा, है ना, कहीं ना कहीं। तो इस चीज को आ, समझने की बात है कि पॉलिटिसाइजेशन भी हो रहा है ब्यूरोक्रेसी का, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अगला है कि जनरलिस्ट नॉट स्पेशलिस्ट। ये जनरलिस्ट है, ठीक है, जनरल आइडिया इसको होता है। और जनरलिस्ट क्यों है? Because we need broader long term vision, एक ब्रॉडर लॉन्ग टर्म विजन चाहिए। अगर स्पेशलिस्ट होगा तो पर्टिकुलर चीज पे फोकस करेगा, लेकिन स्पेशलिस्ट नहीं है, इसकी वजह से क्या हो रहा है, एफिशिएंसी भी इसकी घट गई है, समझ गए। तो जनरलिस्ट होने का फायदा भी है तो नुकसान भी है, क्योंकि स्पेशलिस्ट हमको नहीं मिल पाता, समझ गए इस चीज को। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला यह है कि इलीट नेचर देखने को मिलता है, ठीक है, इलीट, इलिटिस्ट इन नेचर है ये। मतलब ये कहते हैं कि सिविल सर्वेंट में जो है इलिटिस्ट नेचर जो है, मतलब रेड टेपिज्म जो है हो गया, और क्या कहते हैं उसको एक तरीके से आप समझ लीजिए कि आइवरी टावर अप्रोच है ना, आइवरी, इसका एक बहुत अच्छा टर्म है आइवरी टावर अप्रोच, ठीक है, वो देखने को मिलता है, ठीक है। तो, तो ये एक्चुअली क्या होता है कि डिटैचमेंट फ्रॉम द पब्लिक, ये पब्लिक से जो है वो डिटैच्ड हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि ये रेड टेपिज्म में फंस जाते हैं। मतलब आप देखिएगा कि UPSC करने के बाद जो मतलब देखते हैं ना इस पे यूट्यूब पे, मतलब उनके एंट्री वीडियो भी चलने लग जाता है, इतना शान से आते हैं, इतना लोग उनको सलाम सलाम कर रहे हैं, समझ रहे हैं इस चीज को। तो एक तरीके से आप देखिए कि रेड टेपिज्म में खो गए हैं।
आप में से आधा से ज़्यादा व्यक्ति जो है सिर्फ इसलिए ias या ips या कोई भी सिविल सर्वेंट बनना चाह रहे हैं क्योंकि उनको वो जो समाज में जो सम्मान है उनका वो चाहिए। आधा से ज़्यादा लोग, देश की सेवा की बात तो है ही, मैं भी कहूँगा कितनों में, लेकिन थोड़ा सा मुझे लगता है कि ये जो सम्मान वाली बात होती है और ये रेड रेड टेपिज्म वाली जो बात, पावर वाली जो बात होती है, वो थोड़ा ज़्यादा लोगों को जो है प्रलोभन देता है, ठीक है, इस सब इस इस लाइन में आने के लिए। एनीवे, तो, तो ये भी एक इशू है, ठीक है, समझ गए इस चीज़ को। इलीट नेचर जो है इनका देखने को मिलता है। अगला कहते हैं कि पुअर सैलरी है इनका, हाँ सैलरी बहुत पुअर है इनका, सच में जितना इनका हैसियत है, जितना इनका महिमा मंडन होता है, उतना इनका सैलरी नहीं होती। इनकी सैलरी एक प्रोफेसर से कम सैलरी होती है इनकी, प्रोफेसर को ज़्यादा पैसा मिलता है, ठीक है, समझ लीजिए अभी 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 के डेट पे। तो they are forced to do unethical activities. अब इतने बड़े पोस्ट पे हैं तो इनको मतलब खर्चा तो अपना चलाना ही है, तो इसके लिए अभी फोर्स हो जाते हैं अनएथिकल एक्टिविटीज करते, घुसखोरी करेंगे, करप्शन करेंगे, ठीक है, या वहाँ गबन करेंगे, समझ में आ रही बात को। चलिए, तो ये भी एक इशू जो है वो निकल के आता है। अगला जो इशू है वो कहते हैं lack of transparency and accountability. मतलब ये देखा गया कि करप्शन जो इंक्रीज हुआ है उस उसमें भी देखा गया कि ट्रांसपेरेंसी जो है वो जो है वो कम हो गई है और अकाउंटेबिलिटी जो है, जिम्मेदारी जो है वो कोई ले नहीं रहा, वो भी कम कम देखा गया। तो ये भी एक इशू उभर के आया है। ये सब देखिए, इतना एक्सप्लेन जो मैं कर रहा हूँ सब आपको समझाने के लिए कर रहा हूँ, एग्जाम में इतना एक्सप्लेन नहीं करना है, जितना मैंने लिखा उतना भी आप लिख लिख दीजिएगा तो काफी है, समझ रहे हैं। तो इसीलिए वीडियो को पॉज करके लिखते चलिए, नोट्स बनाते चलिए, रनिंग नोट्स रहेगा ना तो बिल्कुल सही रहेगा, आपको ज़्यादा दोबारा तिबारा नहीं देखना पड़ेगा। देखते हैं तो आपके लिए अच्छा ही है, ठीक है, समझ में और ज़्यादा आएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए अगला जिसमें पॉइंट है वो कहते हैं कि आर्टिकल 311, जो आर्टिकल 311 है that give excessive protection to civil servant. इसमें जो कहा कहते हैं कि राष्ट्रपति के अलावा, मतलब राष्ट्रपति या गवर्नर जिसने भी अपॉइंट किया है सिविल सर्वेंट को, उसके अलावा कोई उसको हटा ही नहीं सकता है पोस्ट से, ठीक है। तो ये इसको एक्सेसिव प्रोटेक्शन दे दिया है। तो इसमें क्या होता है कि उनको बहुत कम डर हो जाता है, बहुत कम डर रहता है कि कोई हमको, अगर हम कोई एक्शन ले रहे हैं तो they have very low deterrence about their action, ठीक है, कोई हमको हटा ही नहीं सकता, हम तो अपने बाबू हैं, समझ रहे हैं इसको। तो ऐसा फेस, ऐसा धारणा उनके दिमाग में बन जाता है। हालांकि सेकेंड एआरसी का रिकमेंडेशन का था कि इसको हटा दीजिए, they were recommendation to remove it by second ARC, ठीक है, इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। अगला जो है वो कहते हैं कि promotion based on age and service duration rather than talent. देखिए कोई भी प्रमोशन जो होता है वो एज पे, सर्विस ड्यूरेशन पे और कभी-कभी तो रिजर्वेशन के बेसिस पे भी, ठीक है, इन तीन चीजों को ध्यान में रखा जाता है, टैलेंट को ज्यादा ध्यान में नहीं रखा जाता है, इस भी ये भी एक तरीके का इशू बन के आता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। उसके बाद में कहते हैं कि असेसमेंट इश्यूज लाइक पार, पार समझते हैं क्या होता है, परफॉर्मेंस अप्रेजल रिपोर्ट, पार जो है that is given by senior, senior के द्वारा दिया जाता है। तो इसमें पीएम मोदी साहब ने क्या कहा कि 360 असेसमेंट होगा। अब ये क्या होता है वे फॉरवर्ड में देखेंगे अभी, ठीक है। तो पार की जो है, जो है क्या कौन करता है, परफॉर्मेंस अप्रेजल रिपोर्ट कौन करता है, सीनियर्स देते हैं। पीएम मोदी ने क्या कहा, इसको 360 असेसमेंट करो, ठीक है। इसके बारे में देखते हैं आगे, चलिए आगे देखते हैं। अगला ये कहते हैं कि short fall in personnel, personnel में भी कुछ कमी देखने को मिली। क्या देखने को मिली कि सर्विस में डिले है थोड़ा सा, है ना, और burden on the existing staff भी देखने को मिला। ये बासवान कमेटी की रिपोर्ट आई थी 2016 में, उसमें कहने को मिला, ठीक है। जो भी कर्मचारी हैं, चाहे जो, जो, जो संस्था इनसे काम ले रही है, मतलब जैसे डीओपीटी है, वहां पे भी देखने के सर्विस में भी डिले है, ठीक है, तो सही से पोस्ट का फिलअप नहीं हो पाता, ये भी एक इशू है। चाहे जो भी स्टाफ है उनके ऊपर जो है थोड़ा ज़्यादा प्रेशर है, समझ रहे हैं। अब आप देखिए पुलिस की नौकरी करने वाले लोग जो हैं उनको छुट्टी बहुत कम मिलती है, समझ रहे हैं इस चीज़ को। तो आप समझिए कि ये सब पॉइंट जो है आपको याद रखना है, ठीक है। अगला है कि फ्रेगमेंट, फ्रेगमेंटेड ट्रेनिंग। फ्रेगमेंटेड ट्रेनिंग का मतलब है कि पार्ट पार्ट में ट्रेनिंग होता है। Many department lack proper training resource, कई ऐसे डिपार्टमेंट हैं जिनके पास में प्रॉपर ट्रेनिंग रिसोर्स नहीं है, ठीक है, तो उनको दूसरे ट्रेनिंग से जो है मदद लेना पड़ता है, समझ गए इस चीज़ को। चलिए अगला है कि प्रोकास्टिनेशन बाय the personals, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको ध्यान रखिए। बहाना बनाना, ठीक है, जो कर्मचारी हैं, जो पर्सनल्स हैं, वो बहानाबाजी करते हैं कई चीज़ों को दिखाने में, ठीक है, झूठा कुछ क्या कहते हैं मेडिकल रिपोर्ट बनवा लेंगे, चाहे कुछ अपना कुछ भी बहाना बना करके जो काम नहीं करने का जो होता है, बोला था ना पॉलिसी पर जो है, पॉलिसी क्या कहते हैं उसको, हाँ, डिसीजन ना लेना सबसे अच्छा डिसीजन है। ये भी एक तरीके का मतलब इन लोगों में डेवलप हो गया था कि कोई डिसीजन ही नहीं लेते थे ताकि कल को जो कोई इनके पे एक्शन, कोई केस ना बने इनके ऊपर, ये भी एक आया था सामने, ठीक है, समझ गए इस चीज़ को। तो ये प्रोकास्टिनेशन भी जो है, जो है पर्सनल्स के द्वारा देखा गया, ये भी एक इशू है। अगला जो है इशू वो है कि फॉर्मेशन ऑफ स्ट्रॉन्ग लॉबी, ये लॉबी बना लेते हैं। देखिए लॉबिंग के बारे में मैंने बहुत अच्छा लेक्चर लिया हुआ है, जो आप जा करके जो लेक्चर्स को है देख सकते हैं Playlist में, ठीक है। तो ये जो लॉबी जो बन जाता है, they acting as hindrance to the reform, reform करने में ये बहुत बड़ी बाधा का काम करते हैं, भारत को रिफॉर्म होने नहीं देते हैं। अब ये जो इनका रिफॉर्म का जो प्रोसेस है वो कैसा है वो मैं आगे आपको बताऊंगा इसमें, ठीक है, समझ गए। उसमें आपको मैं बताऊंगा कि सिविल सर्विस रिफॉर्म्स में क्या-क्या होना चाहिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो इसमें जो पॉइंट है वो है कि कौन से कौन से ऐसे इनिशिएटिव्स हैं जो गवर्नमेंट ने लिए हैं। देखिए पहला जो इनिशिएटिव है वो है मिशन कर्मयोगी, इसको बहुत अच्छे से ध्यान में रखिएगा। मिशन कर्मयोगी जो है बहुत इंपॉर्टेंट जो है वो आ, क्या कहते हैं इनिशिएटिव है, इसको मैं अच्छे से आपको डिटेल में समझाता हूँ। देखिए जो कर्मयोगी का मतलब क्या होता है, कर्मयोगी का मतलब होता है doing good without any expectation, कोई भी चीज को अच्छा कर रहे हैं बिना किसी एक्सपेक्टेशन के, मतलब कोई उनको आशा नहीं है, उन मतलब अपने प्रति अपने लिए कोई फायदे का आशा नहीं है, एक्सपेक्टेशन नहीं है कोई, बस वो अच्छा करते जा रहे हैं, कर्म में लीन है, ठीक है।
तो ये से कर्मयोगी कहलाते हैं। So national programme for civil services capacity building, N P C S C B, national programme for civil services capacity building, इसको याद रखिएगा, ठीक है। इसका कई बार जो है ना फुल फॉर्म भी पूछ देती है UPSC, इसलिए याद रखिएगा। तो national programme for civil services capacity building जो है N P C S C B का जो है सरकार ने ये ऐसा प्रोग्राम चलाया हुआ है, ठीक है। इसमें क्या होता है कि उन्होंने रूल बेस्ड जो सर्विस थी उसको रोल बेस्ड कर दिया है, shift from rule based to role based human management, human resource management को उनको शिफ्ट किया, मतलब रूल जो रूल बेस्ड जो था उसको रोल बेस्ड कर दिया है। साथ में ही emphasize the role of on site learning, on site learning जो है मतलब जहाँ पे वो जा रहे हैं वहाँ पे वो क्या सीख रहे हैं उस उस चीज़ को एम्फेसाइज किया है in complementing off site learning. Off site जो ट्रेनिंग पे जो वो सीखते हैं, मतलब ऑन जॉब जो वो सीखते हैं, इसके साथ साथ जब वो जॉब में जाते हैं, ऑन जॉब ट्रेनिंग में जब वो सीखते हैं, उसके साथ साथ जब वो उनका बहाली मतलब उनका जो अपॉइंटमेंट जब हो जाता है, जब वो कैडर वगैरह मिल जाता है, उसके बाद जब वो प्लेस कहीं पे जब जॉब करने के लिए जाते हैं, ठीक है, तो वहाँ पे भी उनको सीखना होता है, वहाँ पे वो ऑन साइट लर्निंग बोलते हैं उसको। तो इस चीज़ को भी कर्मयोगी में जो है वो इंक्लूड किया गया है, ठीक है, वहाँ पे भी जो है वो उसको सीखने को मिलता है, ठीक है। तो गवर्नमेंट ने इस चीज़ को जो है वो बड़े आ, आ, क्या कहते हैं, बड़े ही अच्छे तरीके से उनको समझाया है, उनको बताया कि ये भी आपको करना है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अगला है कि linking training and development of the competencies of civil servants. देखिए सिविल सर्वेंट कितना कॉम्पिटेंट है, कितना ज़्यादा उनका क्षमता है, उन उसकी क्षमता को और उसके ट्रेनिंग को जो है जो है वो जोड़ने का काम कर, किया है इस कर्मयोगी ने, ठीक है, इस मिशन कर्मयोगी ने उसको जोड़ने का काम किया है। समझ गए इस चीज़ को। अगला है कि transforming training institution into centre of excellence. हाँ, सीधी सी बात है, जो भी इंस्टीट्यूशन थे उसको ट्रांसफॉर्म कर दिया गया है, अब उसको बना दिया गया है सेंटर ऑफ एक्सीलेंस। देखिए ये सब नाम याद रखिएगा, ज़्यादा इसका मीनिंग के पीछे मत भागिए, ठीक है, सिर्फ नाम याद रखिए। और आपको ऐसे भी मीनिंग क्लियर हो रहा है, ठीक है, नाम से मीनिंग क्लियर है, ठीक है, लेकिन एकदम शाब्दिक डिफिनीशन पता होना चाहिए ऐसा नहीं है, ठीक है, आपको उसके बारे में थोड़ा सा पता हो वही काफी है, ठीक है। We have to you you have to make generalist not specialist, ठीक है, अभी तक जनरलिस्ट ही बन के हमें रहना है, समझ गए। तो सेंटर ऑफ एक्सीलेंस में जो है इनको टर्न किया जा रहा है, समझ गए इस चीज। <coughs> चलिए आगे देखते हैं। अगला जो है वो क्या कहते हैं, ministries to directly invest and co create a common learning system. देखिए कॉमन लर्निंग सिस्टम की बात कहते हैं, मिनिस्ट्री जो है वो डायरेक्टली इसमें इन्वेस्ट करे और उसको को क्रिएट करे, उसके लिए कॉमन लर्निंग सिस्टम बनाए, ये ऐसा भी व्यवस्था किया गया है, ठीक है। उसके बाद में कहते हैं कि focus on massive scale training on e learning, internet की सहायता से भी जो है बड़े लेवल पे ट्रेनिंग की व्यवस्था की गई है। और क्या किया गया है, देखिए इसको आई गॉट प्लेटफॉर्म से करते हैं। सबसे पहले तो देखिए कि कहते हैं कि अब जैसे मिशन कर्मयोगी पे अगर आप, आपको कुछ लिखने के लिए आ जाए तो आप ये सब लिख सकते हैं, ठीक है। तो इसमें अगर कंक्लूजन लिखना होगा तो कैसे लिखेंगे, तो mission Karmayogi give right attitude, skill, knowledge, values in line with vision of new India, ठीक है। ये समझ गए, समझ गए इसको, ठीक है। उसके बाद में कहते हैं कि this training is making them more creative, constructive, imaginative, proactive and innovative civil servant. हाँ देखिए सिंपल से मिशन कर्मयोगी जो क्या करते हैं उसको सही एटीट्यूड, सही स्किल, सही नॉलेज और सही वैल्यू देती है, जिससे कि विजन जो है न्यू इंडिया का वो सही से फ्रूटफुल हो सके। इस ट्रेनिंग में उन्हें ज़्यादा क्रिएटिव बनाया जाता, ज़्यादा कंस्ट्रक्टिव बनाया जाता, इमेजिनेटिव बनाया जाता, ताकि ज़्यादा सोच सके, इमेजिन कर सके, प्रोएक्टिव, ठीक है, और इनोवेटिव जो है सिविल सर्वेंट बनाने की बात की जाती है। अब ये आईगोट के बारे में मैंने कहा, तो ये आईगोट प्लेटफॉर्म के द्वारा ये किया जाता है। ये आईगोट प्लेटफॉर्म क्या है, आइए देखते हैं। देखिए आईगोट का जो फुल फॉर्म है वो है integrated government online training programme, ठीक है, आईगॉट, इसको याद रखिएगा, integrated government online training programme, ठीक है, integrated government online training programme. मैं इसलिए फुल फॉर्म पे ध्यान देता हूँ कि मुझे कहीं ना कहीं लगता है कि फिर से कुछ ना कुछ पूछ देगा, ठीक है। तो this is developed by developed by DOPT, department of personnel and training, ठीक है। ये मिनिस्ट्री ऑफ पर्सनल के अंदर आता है, पब्लिक ग्रीवांस एंड पेंशन के अंदर, ठीक है, ministry of personnel, public grievance and pension के अंदर आता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इसमें क्या होता है, it is to provide a broad training ecosystem creating synergies across various premier training institute of the country and to cater the training needs which can encompass all the officials in entire hierarchy of central and state government. इसमें क्या कहा है कि जो एक बड़े लेवल पे ट्रेनिंग की व्यवस्था की गई है, एक इकोसिस्टम बनाया गया है, जिससे कि जो विभिन्न संस्थाएँ हैं, विभिन्न ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स जो हैं, उनके बीच में सिनर्जी बन सके, ठीक है, और जो है वो वहाँ पे अलग-अलग डिपार्टमेंट के लोगों का भी ट्रेनिंग कराया जा सके, ठीक है। जो भी ऑफिशियल्स हैं वो अलग-अलग मतलब हायरार्की के भी हो सकते हैं, ठीक है, लेकिन उनको उनको साथ में भी ट्रेनिंग कराएँ, सेंट्रल और स्टेट लेवल गवर्नमेंट को भी एक साथ ला करके ट्रेनिंग कराएँ, तो इस तरीके की व्यवस्था की गई है। समझ गए इस चीज़ को, बात समझ में आई? तो ये जो है जो है ऐसा ब्रॉड ट्रेनिंग का एक इकोसिस्टम प्रोवाइड करने के लिए, जिससे कि हर एक हायरार्की के बीच में और ट्रेनिंग विभिन्न प्रीमियर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट के बीच में सिनर्जी स्थापित हो सके, ठीक है। तो यही हो गया आई गॉट, समझ में आ गया आपको। चलिए अभी मैं थोड़ी देर पहले 360 डिग्री अप्रेजल की बात की थी, ये क्या है? देखिए पहले क्या होता था, अप्रेजल जो दिया जाता था, अप्रेजल रिपोर्ट, उसमें मतलब जैसा रिपोर्ट सबमिट कर दिया ना कि सीनियर ने, वही होता था। अगर सीनियर खुश नहीं है आपसे तो आपका प्रमोशन सही से नहीं होगा, समझ रहे हैं? लेकिन अब जो है वो उसको बोल दिया है मल्टी सोर्स फीडबैक। अब यहाँ पे अलग अलग लोगों से सोर्स सोर्स से जो फीडबैक लिया जाता है, जैसे कि स्टेक अलग अलग स्टेक होल्डर हो गए, सीनियर्स से तो लिया ही जाता है, पीयर्स से भी लिया जाता है जो साथ के लोग हैं, जो जूनियर्स हैं उनसे भी लिया गया, एटसेट्रा। मतलब आपके फील्ड में जाकर के लोग जो जनप्रतिनिधि हैं उनसे, तो 360 अप्रेजल होगा आपका, ठीक है। तो इस तरीके से जो है अब अप्रेजल तैयार किया जाता था कि कोई अगर एक व्यक्ति आपसे रूठा भी है ना तो सही क्या है वो निकल के आ सके। समझ गए इस चीज़ को? चलिए, किसी पर्टिकुलर बंदे की भक्ति नहीं करनी है अब, ओके। चलिए अगला यह है कि compulsory retirement for the non performing civil servant. ऐसे ऐसे सिविल सर्वेंट जो ज़्यादा फीताशाही में खोए हुए हैं, परफॉर्म नहीं कर रहे हैं, उनको कंपलसरी रिटायरमेंट लेना पड़ेगा, ठीक है। अभी जैसे एक हाल फिलहाल में एक केस आया था, एक सिविल सर्वेंट थे, वो अपने कुत्ते को जो है वो स्टेडियम में घुमा रहे थे और उसकी वजह से जो है वो स्टेडियम में प्रैक्टिस करने वाले जो एथलीट हैं उनको परेशानी हो रही थी। तो सबसे पहले तो उनका तबादला कर दिया गया दूसरे स्टेट में, दूसरे जगह पे, ठीक है। और उसके बाद में कुछ दिन के बाद में न्यूज आई कि उसमें से जो मेल मेंबर था उसका ज़बरदस्ती रिटायरमेंट कर दिया, कंपलसरी रिटायरमेंट भी उनका हो गया, ठीक है। अभी हाल ही फिलहाल में ये केस आया था, ठीक है। केस स्टडी पढ़ते रहिएगा ताकि आपको इथिक्स में जो है वो काम आए। चलिए, पेपर पढ़ने का यही लाभ है। आगे देखते हैं, अगला है Aarambh initiative. Aarambh initiative common foundation course for all civil servant. जब आप पास हो जाइएगा तो स्टार्टिंग में तीन महीने का जो है वो जो है कॉमन फाउंडेशन कोर्स होता है, वो आरंभ इनिशिएटिव उसी को बोलते हैं, ठीक है। छठा जो है पॉइंट इसमें वो कहते हैं कि introduction of lateral entry. Lateral entry मतलब ये हो गया कि पीछे के दरवाजे से बिना UPSC के एग्जाम दिए भी आप सिविल सर्वेंट बन सकते हैं। बहुत कम पोस्ट होता है, पाँच छः सीट होती है उसमें, लेकिन आप जो है अपने एरिया के माहिर विद्वान होने चाहिए, एक्सपीरियंस्ड पर्सन होने चाहिए, ठीक है। इसके बारे में थोड़ा चर्चा मैं बताऊंगा, इसका प्रोज क्या है, कॉन्स क्या है, इसके बारे में बताऊंगा। ओके, लेटरल एंट्री पे डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है। देखिए अब मैं इसमें अगला पॉइंट जो कहता हूं वह है operationalisation of Lokpal to bring accountability in civil service, ठीक है। ये सिविल सर्विस जो सिविल सर्विस जो, जो है उसमें अकाउंटेबिलिटी लाने के लिए जो है ऑपरेशनलाइजेशन जो है लोकपाल का ऑपरेशनलाइजेशन जो है लोकपाल के अंदर इसको लाया जा सके ऐसी व्यवस्था की गई है, ठीक है। उसके बाद में है कमिट। कमिट का फुल फॉर्म क्या होता है? Comprehensive online modified module on introduction training. Comprehensive online comprehensive online modified module on introduction introduction training, ये इसका फुल फॉर्म याद रखिएगा। मतलब ऐसा जो है इंट्रोडक्शन ट्रेनिंग है, ट्रेनिंग का इंट्रोडक्शन मैंने क्या कहूँगा इसको, स्टार्टिंग में जो है कंप्रीहेंसिव ऑनलाइन मॉडिफाइड मॉड्यूल, मतलब ऑनलाइन है, मॉडिफाइड है, जिससे कि आपका जो इंडक्शन होगा, इंट्रोडक्शन नहीं हो इंडक्शन है, ठीक है, इंडक्शन ट्रेनिंग है, एक तरीके से स्टार्टिंग का ट्रेनिंग होगा, कंप्रीहेंसिव होगा, ऑनलाइन होगा, मॉडिफाइड होगा, ठीक है। इसका नाम बस याद रखिए, ज़्यादा ज़्यादा पढ़ने की इसमें जरूरत भी नहीं, कॉमिक याद रखिएगा बस, ठीक है। इसकी व्यवस्था सरकार द्वारा की गई है। आगे बढ़ते हैं, देखिए इसके बाद introduction of ethics paper in UPSC exam, ये भी एक अच्छा स्टेप है जिससे कि जो है अच्छा क्या कहते हैं एक सिविल सर्वेंट निकल के आ सके, ठीक है। एथिक्स पेपर जो है UPSC एग्जाम में इंट्रोड्यूस किया गया है। फिर abolishing the interview in group C and D post, C और डी पोस्ट के लिए जो है इंटरव्यू को खत्म कर देना भी एक अच्छा इनिशिएटिव है, ठीक है। अब देखिए लेटरल एंट्री के बारे में मैंने अभी आपको कहा तो इसका कुछ प्रोज होता है और इसका कुछ कॉन्स भी हो सकता है। तो जो प्रोज है वो देखिए कहता है, पहला कहते हैं कि recruiting the expert of the field, field के एक्सपर्ट को रिक्रूट करते हैं। दूसरा कहते हैं कि minimising the shortage of officer, officer के शॉर्टेज को भी मिनिमाइज करता है। तीसरा कहते हैं कि transparency in service can be maintain, transparency को भी मेंटेन किया जा सकता है। और चौथा कहते हैं कि change in the work culture, work culture जो चला था ब्यूरोक्रेसी का उसमें थोड़ा चेंज आएगा। लेकिन कौन सा है इसके कि demotivative for the existing officer, जो एग्जिस्टिंग ऑफिसर इतने एग्जाम दे करके गए हैं उनके लिए डिमोटिवेटिव है। फेवरेटिज्म और नेपोटिज्म का जो है वो देखने को मिलता है रिक्रूटमेंट में, ठीक है। उसके बाद में कहते हैं कि difference in organisation values of the public and private sector, ठीक है। जो पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर उसमें डिफरेंस जो ऑर्गेनाइजेशन को क्या कहते हैं, difference in organisational values of public and private sector. हाँ, जो जो व्यक्ति पब्लिक या जो व्यक्ति प्राइवेट सेक्टर में काम करके आया उसके वैल्यूज में जो है चेंज, उसका थोड़ा सा वैल्यू अलग होता है, लेकिन पब्लिक सेक्टर में काम करने वाले का अलग होता है, इसीलिए उनका जो वर्क कल्चर है वो डिफरेंट हो जाता है, ठीक है। तो ये भी एक जो कॉन्स के रूप में निकल के आता है, मतलब वो जब एज अ क्या कहते हैं एज अ सिविल सर्वेंट बहाल होंगे तो उनका जो वर्क कल्चर होगा वो थोड़ा डिफरेंट होगा। कहने का मतलब ये है lack of knowledge about the subtle nuances, जो छोटे छोटे जो लूप होल्स हैं, जो छोटे छोटे बारीकियां हैं सिविल सर्वेंट की, उसका जो उनको अभाव होता है क्योंकि वो बहुत दिन दूसरे काम में रहे हैं फिर दूसरे काम में आ रहे हैं, समझ रहे हैं इस चीज़ को, क्योंकि वो तो सिविल सर्वेंट थे नहीं, वो किसी और काम में थे, तो इसीलिए उनका एक्सपीरियंस कुछ दूसरे काम में था, लेकिन वो आए फिर सिविल सर्वेंट बनने के लिए, इसीलिए उनका जो छोटी छोटी जानकारियाँ जो होती है इस चीज़ इस लाइन्स की वो उनको नहीं होती है। तो ये भी एक पॉइंट के रूप में आप समझ सकते हैं। चलिए वे फॉरवर्ड क्या लिखेंगे, there is a need of people having holistic competence, that is skill plus value. Also there is a need of value training. There is a need of people having holistic competence, that is skill and value. Also there is a need of value training. मतलब ये हुआ कि स्किल के साथ साथ स्किल के साथ साथ उनके वैल्यू भी जो है वो चेंज नहीं होनी चाहिए। उसके साथ साथ क्या है कि वैल्यू की ट्रेनिंग भी जरूरी, मतलब उनकी ट्रेनिंग के दौरान उनको कुछ ऐसे वैल्यू सिखाए जाने चाहिए जो इस फील्ड में जो है उनको हेल्प कर सके, ठीक है। People having holistic competence, holistic competence जिनके पास है, जिनके पास सही क्षमता है, उनको स्किल के साथ साथ वैल्यू भी सिखाई जानी चाहिए। अगला पॉइंट है कि need of administrative decentralisation same as seventy third seventy fourth C A. क्या हुआ मतलब कि एडमिनिस्ट्रेटिव डिसेंट्रलाइजेशन होना चाहिए। कहने का मतलब जैसे जैसे सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुआ था, वैसे ही एडमिनिस्ट्रेशन में भी डिसेंट्रलाइजेशन का प्रोसेस जो है वो किया जाना चाहिए, ताकि किसी एक व्यक्ति के हाथ में सत्ता ना रहे, ठीक है। अगला आगे बढ़ते हैं, देखिए अगला कहते हैं कि need of mid career review. क्या हुआ मतलब कि then assign to specialised department. देखिए स्पेशलाइज्ड स्पेशलाइज्ड डिपार्टमेंट अगर कोई चीज़ असाइन कर रहे हैं, कोई काम करने के लिए दे रहे हैं, उससे पहले जो है मिड कैरियर का रिव्यू करवाइए। कोई व्यक्ति जो उसके बीच में जाए और उसका रिव्यू करे, उसके बाद में आप जो है उस हिसाब से जो स्पेशलाइजेशन को डिसाइड कीजिए।
ये भी एक वे फॉरवर्ड कह सकते हैं। फिर सेकेंड एआरसी के द्वारा कुछ रिकमेंडेशन दिया गया, इसमें वे फॉरवर्ड में आप लिख सकते हैं उसको कि need of code of ethics, code of ethics को का जरूरत है, not the code of conduct. Code of conduct अगर नहीं भी होगा तो चलेगा, हालांकि इसमें कोड ऑफ कंडक्ट को फॉलो किया जाता है, लेकिन सेकेंड एआरसी कहती है कि there is need of ethics not the code of conduct, ठीक है। कोड ऑफ एथिक्स होना चाहिए बल्कि in comparison to code of conduct, ठीक है। और कहते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट ऑफ एनआईजीजी, ये क्या था एनआईजीजी? यह है national institute of good governance, इसका स्थापना किया जाना चाहिए। ये सेकंड एआरसी का रिपोर्ट है, ठीक है, सेकंड एआरसी ऐसा कहती है करने के लिए। और रिमूवल ऑफ आर्टिकल 311, 311 जिसमें एब्सोल्यूट पावर दे दिया कि कोई रिमूव नहीं कर सकता है, स्पेशली क्या कहते हैं राष्ट्रपति और राज्यपाल के, के अलावा, तो उसको रिमूव कर देने की बात करता है सेकंड एआरसी। आगे क्या है वे फॉरवर्ड? आगे जो वे फॉरवर्ड है वो है need of multi task holder feedback. Multi task holder feedback का मतलब ये होता है कि अलग अलग लोगों से जो है वो उनका फीडबैक लिया जाना चाहिए। मल्टी टास्क नहीं, मल्टी स्टेक है, sorry, multi stake holder feedback मतलब ये हुआ कि अलग अलग लोगों से उसका फीडबैक लिया जाना चाहिए, ठीक है, इसकी जरूरत है। ये भी एक तरीके का इसमें वे फॉरवर्ड आप लिख सकते हैं। इसके बाद में अलग कमेटी की जो रिपोर्ट है उसको भी आप जो है उसमें इंक्लूड कर सकते हैं, जैसे removal of optional subject in UPSC exam, इससे क्या होगा, थोड़ा सा जो है जर्नलिस्ट ज़्यादा मिलेंगे। और only common subject GS should be exist, ये भी एक पॉइंट इसमें आप ऐड कर सकते हैं। अलग कमेटी की रिपोर्ट है, इसको आप ऐड कर सकते हैं वे फॉरवर्ड में, ठीक है। उसके बाद में need of reform in the training institute, training institute में रिफॉर्म की आवश्यकता है। अब रिफॉर्म किस तरीके से होगा इसकी चर्चा मैं अभी करूंगा। फिर कहते हैं कि need of risk profiling, risk profiling of job, ठीक है, वैसे allocation of the job according to the talent, जैसा उनके पास टैलेंट है वैसा ही उनको जॉब दिया जाना चाहिए, ठीक है। तो रिस्क प्रोफाइलिंग जो है वो जॉब का किया जाना चाहिए कि किस जॉब में कितना रिस्क है उसके हिसाब से है जो है टैलेंट के हिसाब से जॉब मिलना जरूरी है। अब मैं रिफॉर्म की बात कर रहा था ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट में, तो सिविल सर्विसेज रिफॉर्म्स जो होते हैं ये पांच लेवल पे होते हैं। पहला होता है कि स्ट्रक्चर उसका जो है उसका रिफॉर्म होगा, रिक्रूटमेंट प्रोसेस, रिक्रूटमेंट जो टाइप है, टेक्निक है उसमें, ठीक है। उसके बाद में कैपेसिटी बिल्डिंग जो है उसमें उसका रिफॉर्म होगा, ठीक है। फिर परफॉर्मेंस एंड प्रमोशन जो है किस तरीके से होता है उसका रिफॉर्म होगा। उसके बाद में प्रोफेशनलिज्म एंड मॉडर्निटी उसमें कैसे आएगा वो रिफॉर्म लाया जाएगा, और अकाउंटेबिलिटी कैसे इंश्योर किया जाएगा वो रिफॉर्म लिया जाएगा। इस डायग्राम को बना लीजिएगा, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट डायग्राम है। तो इस तरीके से इस लेक्चर में यही था, बस कंक्लूजन आप देख लीजिए। कहते हैं कि कंक्लूजन आप अपने हिसाब से लिख लीजिएगा, मैं मैं बस इसको रीड आउट कर देता हूँ। The ultimate aim of civil services reform is to make the them to make them citizen centric and ensure case of living of citizens, ठीक है। मैं यहाँ पे ये दे रहा हूँ कि सिविल सर्विस रिफॉर्म जो होना चाहिए वो क्यों होना चाहिए उसके बारे में मैं बता रहा हूँ आपको कि चूंकि वो सिटीजन सेंट्रिक बन जाए और लिविंग ऑफ सिटीजन जो है Ensure ease of living of citizen, ensure of ease of living of citizen, लोगों के जो रहने की जो व्यवस्था है वो थोड़ी सी आसान हो जाए, ठीक है, लोग आसानी से रह सकें, ठीक है। The goal of civil servant should to be, should do should to should be towards promoting constitutional values, constitutional values को प्रमोट करना उनकी प्राथमिकता होनी चाहिए। Civil servants need to change their mindset from controller to facilitators, उनको कंट्रोलर बन के नहीं रहना, उनको फैसिलिटेटर बनना है। And from provider to enablers, provider नहीं बनना है, उनको इनेबलर्स बनना है, ठीक है। इस पॉइंट को याद रखिएगा। दे मस्ट, दे मस्ट क्या, they must equip themselves with the necessary talents and abilities in order to meet these new challenges. मतलब उनको जो है खुद को अच्छे जो जो नेसेसरी टैलेंट है और जो एबिलिटी है खुद में लानी होगी, जैसे जो नए चैलेंज है उसको भी वो बीट कर सके। दैट्स इट. इसको आप अपने हिसाब से भी लिख लीजिएगा। कंक्लूजन सब विद्यार्थी खुद से लिखिए, ठीक है। मेरा वाला कंक्लूजन तो उस केस में जब कुछ समझ में नहीं आ रहा तब छाप लीजिए, इसको भी छाप लीजिए। मैं कहता हूँ वीडियो पॉज करके नोट जरूर बना लीजिएगा, ठीक है। तो बस अगर आप इतना कर लेते हैं, नोट्स अगर बना रहे हैं, सही से उसको पढ़ रहे हैं बार बार, ठीक है। अभी जाकर जब अभी जैसे ही लेक्चर खत्म होगा ना, तो जो भी आपने नोट्स लिखा उसको फिर से पढ़ लीजिएगा बस, और फिर, फिर तीन दिन के बाद पढ़ लीजिएगा, फिर एक सप्ताह के बाद भी पढ़ लीजिएगा, फिर पंद्रह दिन के बाद पढ़ लीजिएगा, फिर एक महीने के बाद पढ़ लीजिएगा, कभी नहीं भूलिएगा उसके बाद, ठीक है। ऐसा करते रहिए। देखिए तो बस आज के लेक्चर में इतना ही था। Please like share comment subscribe कर दीजिएगा। नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, और अगर नहीं किए हैं सब्सक्राइब तो प्लीज़ कर दीजिए भाई, वही तो पारितोषिक है जो मैं आपसे माँगता हूँ, ठीक है। इसके अलावा do not forget to join Telegram group, इसका जो है या तो इसको स्कैन करके पहुँच जाइए, नहीं तो क्या कहते हैं इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैंने लिंक दे दिया है, उसको आप देख लीजिएगा, ठीक है। उसको ज्वाइन करके आप उसको मतलब क्लिक करके आप ज्वाइन कर सकते हैं टेलीग्राम ग्रुप को। तो आज के लेक्चर में बस इतना ही। टेक केयर, बाय। बस बैकग्राउंड को नॉइज को ध्यान मत दीजिए, जितना मैं पढ़ा रहा हूँ उसको ध्यान दीजिए, पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। Take care, bye bye, all the best for the future. मिलते हैं अगले लेक्चर में।